मानव कैलकुलेटर क्या है? What is मानव कैलकुलेटर? तो चलिए इसे समझते हैं, पहले एग्जाम्पल से समझते हैं। पहले आईबीपीएस के एक, एक सवाल को देखते हैं। 40% ऑफ दिया हुआ है, ठीक है ना। 4 को 20 से भाग दिया 5, 5 का 40% 2 हुआ, 2 को 48 से भाग दिया तो 24 हुआ, आंसर हो गया। दूसरा आते हैं 2.5 प्लस 1.5 4, 3.5 प्लस 1.5 5 हुआ, चार पचे बीस हुआ, ये 20 हुआ, आंसर हो गया। तीसरा आते हैं 40 इंटू सिक्सटी फोर डिवाइडेड बाई 80, 80 नीचे आ गया, 40 से 80 कटा, 2 से 64 कटा 32, 32 किसका स्क्वायर प्लस 7 है, 5 का स्क्वायर 25 प्लस 7 32 हो गया। चौसठ, चार सौ परसेंट ऑफ what, तेरह इंटू पंद्रह minus eight ninety one divided by nine, तेरह दस एक सौ तीस, तेरह पच्चे पैंसठ, एक सौ पंचानवे, नौ से अगर भाग दिया, नौ नौ इक्यासी, नौ नौ इक्यासी, एक सौ पंचानवे से अगर मैं निन्यानवे लेस करता हूं तो छियानवे हुआ। छियानवे चार सौ परसेंट किसका होगा, 24 का 4 गुना छियानवे होता है, तो ये इसका आंसर हुआ, हो गया। 8 का स्क्वायर गुने 8 का square, two to the power two to the six, two to the power four, 2 का अगर हमें लेंगे, इधर 2 है तो इधर 2 लेंगे तो 5 होगा। Two to the power five into two to the power five मतलब 2 का 10, यहाँ भी टू टू द पावर छः और चार दस, इधर भी 10 इधर भी 10, तो ये 1 होगा, हो गया। अब देखते हैं 20% of two to the power square into three, three to the power square, दोनों ऊपर स्क्वायर है तो 6 का स्क्वायर है, 6 का स्क्वायर मतलब 36, 36 का 20% मतलब, अ, छ-, अ, छत्तीस का बाद, छत्तीस दूनी बहत्तर, seven point two, seven point two से माइनस टू गया, फाइव पॉइंट टू, ये आंसर हो गया। चलिए अब नेक्स्ट आते हैं 20% ऑफ वन बाई फाइव, वन बाई फाइव मतलब 20% होता है, 20% ऑफ 20% मतलब 40%, 40% ऑफ, अ, 2250, 225 का 4 गुना होगा 900 होगा, दो शून्य कट गया, 90 हुआ, 50 के साथ क्या जोड़ेंगे 90 होगा, 40 जोड़ेंगे तो 90 हुआ, ये इसका आंसर हुआ। नेक्स्ट आते हैं आठ सौ छियानवे माइनस चार सौ बत्तीस प्लस एक सौ सोलह क्या 13 का स्क्वायर हुआ। अब अगर इसे हम करते हैं तो सीधी सी बात है, 986 से 432 घटाते हैं तो 86 से 32 घटाते हैं तो 54 हुआ, और 9 से 4 घटाया तो 5 हुआ, पाँच सौ चौवन, पाँच सौ चौवन में एक सौ सोलह, चौवन और 16 को जोड़ा तो 70, 5 और एक, 6, छह सौ सत्तर, छह सौ सत्तर या 13 का स्क्वायर और 169, तो 670 से 169 घटाते हैं तो, अ, 70 से 69 घटाया 1, और आपका 6 से 1 घटाया 5, 501 हुआ। तो ये लाइव कर रहा हूं मैं। चलिए अब नेक्स्ट आते हैं 14.2% ऑफ ग्यारह हजार एक सौ बयालीस, ग्यारह से पहले गुना करते हैं तो क्या होता है, आपका चौदह और बयालीस छप्पन हुआ, मतलब इधर एक होगा और छप्पन होगा, दो होगा, मतलब हुआ आपका पंद्रह सौ बासठ। पंद्रह सौ बासठ, पैंतीस सौ नब्बे से पंद्रह सौ बासठ को हम लेस करते हैं, नब्बे को बासठ घटाया अट्ठाईस, पैंतीस से पंद्रह घटाया बीस, दो हजार अट्ठाईस। अब देखते हैं एक सौ छप्पन लेते हैं कि किससे गुणा करेंगे तो अट्ठाईस का आठ आएगा, तो तेरह छक अठहत्तर, यहीं पे आठ आ रहा है, बारह छक बहत्तर नहीं आ रहा है, पांच छक तीस नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है, तो मतलब यही इसका आंसर हुआ। अब दसवां आते हैं, नब्बे बराबर फिफ्टीन परसेंट ऑफ एक हजार एक सौ पचास, थ्री परसेंट ऑफ कितना चाहिए यहाँ पर, थ्री परसेंट यहाँ पे एक सौ पचास अगर होगा तो नब्बे करने के लिए पंद्रह छक नब्बे, सिक्सटी परसेंट होना चाहिए, मतलब इसको किससे भाग देंगे, बीस आना चाहिए यहाँ पर, तो पांच से भाग देंगे तो ये बीस आएगा, बीस दिया सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी एक सौ पचास, मतलब ये इसका आंसर हुआ। तो कहने का मतलब क्या है कि केवल प्रैक्टिस और प्रैक्टिस थ्रू प्रैक्टिस रूल से करके ये तेजी के साथ बिना कलम उठाए किया जा सकता है। तो कहने का मतलब है कि जो भी बैंक की एग्जाम दे रहे हैं और इस तरह की एग्जाम दे रहे हैं और बहुत तेजी के साथ कैलकुलेशन करते हैं, कलम को कम उठा, उतारते हैं। और जैसे डाटा इंटरप्रिटेशन डीआई की बात होती है उसमें इसकी काफी ज्यादा जरूरत होता है, जैसे औसत निकालने वगैरह वगैरह में। तो इसका हम ये बोल सकते हैं कि इसमें hundred percent mentally and semi mentally होता है। मतलब क्या है थोड़ा समझ लीजिए। ये जो किया मैंने हंड्रेड परसेंट मेंटली, लेकिन हम किसी संख्या को केवल आप लोग अगर जब प्रैक्टिस करेंगे तो पंद्रह सेकंड से ज्यादा पकड़ के नहीं रख सकते हैं प्रैक्टिस से, मतलब ये दो महीने के प्रैक्टिस से होता है, अभी तो मैं दो सेकंड में नहीं पकड़ के रख पाएंगे। तो ये प्रैक्टिस के साथ साथ ये तैयार होता है। और कुछ जगह पे होता है कि आपको एक फिगर कागज के ऊपर लिखना पड़ता है, मतलब उसको हम बोलते हैं हुक। हुक मतलब है कि आप आधा कैलकुलेशन करके आते हैं, मेंटली करते हैं, फिर आगे बढ़ने के लिए आपको हुक का प्रयोग करना पड़ता है। हुक मतलब कागज में लिखते हैं, बाद बाकी का कैलकुलेशन फिर मेंटली करते हैं, फिर अगर एक हुक होता है, फिर इन दोनों हुक को मिला के आप फाइनल आंसर निकालते हैं। तो ये है टोटल कैलकु-, मतलब कैलकुलेशन की स्ट्रेटेजी। और इसमें नो सो कॉल्ड ट्रिक्स, ये आपकी दिमाग की जो क्षमता है वो दुनिया की किसी भी कैलकुलेटर की क्षमता से ज्यादा होता है। ये केवल प्रैक्टिस करके उभारा जाता है और प्रैक्टिस भी बहुत ही सिंपल है। आपको कोई आ, क्या कहते हैं स्टेज में जाके करतब नहीं दिखाने हैं, आपको कोई मैजिक नहीं करना है। आपको एग्जाम हॉल में जो सिंप्लीफिकेशन है, जैसे आपके एसबीआई बोलिए, आप इसके बोलिए, क्या कहते हैं आईबीपीएस का बोलिए, तो जहां पर क्लर्क में थर्टी परसेंट टू फोर्टी परसेंट केवल सिंप्लीफिकेशन होता है, जिसके इस पे बदौलत जीता जा सकता है। प्लस डीआई जो है वो अब बाद बाकी का होता है, जिसमें भी भयंकर रूप से काम किया जाता है। इससे बेहतर कोई कोर्स इंडिया में नहीं है। इसकी चैलेंज मैं बोलता हूं, ये टू मंथ्स का सेशन है विथ प्रैक्टिस है, और ये प्रैक्टिस की से है दो महीने के लिए, कोर्स अवेलेबल रहता है एक साल के लिए। कोर्स का फी बारह सौ पचास रुपया है, लेकिन पहले पचास पार्टिसिपेंट्स को केवल नौ सौ निन्यानवे रुपये पे अवेलेबल होगा। जिन्हें कांटेक्ट करना है मुझसे कर लेंगे। चलिए, मेरी बातों को मैंने संपूर्ण रखा। मानव कैलकुलेटर क्या है, मानव कैलकुलेटर क्या है, बहुत सारे लोग पूछते थे तो मैंने ये जवाब दिया।